सो हे गाइस, कैसे हो आप सभी? उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे। आज हम पढ़ने वाले हैं जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और ये वही क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम बार बार पूछे जाते हैं। इस बार आपके एग्जाम में इस वीडियो से क्वेश्चन मिलने वाले हैं, तो प्लीज़ वीडियो अंत देखना। आज का वीडियो आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है। अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं करा, लाइक कर देना, शेयर कर देना। पहला क्वेश्चन देखते हैं हम, पंजाब केसरी किसको कहा जाता है? दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बार बार क्वेश्चन पूछा गया आपके एग्जाम में, वो कहा जाता है लाला लाजपत राय को, याद कर लेना। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, चंद्रगुप्त मौर्य के धर्म का अनुयायी था। दोस्तों आपको बताना चंद्रगुप्त मौर्य के धर्म का अनुयायी था जैन धर्म का, याद कर लो। बेहद ही आसान क्वेश्चन है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। आगे देखते हैं हम, त्रिकलिंगाधिपति की उपाधि धारण की दोस्तों वो की थी कर्णदेव ने। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस बार आपके एग्जाम में आ सकता है, याद कर लेना भैया जी। आगे देखते हैं हम, नंदीवर्धन किस वंश का अंतिम शासक था? दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। नंदीवर्धन किस वंश का अंतिम शासक था? वो था शिशुनाग वंश का, याद कर लेना। आगे देखते हैं हम, कुड़िक किस राजा का उपनाम है? दोस्तों वो है अजातशत्रु का। कुड़िक किस राजा का उपनाम है? अजातशत्रु का। आगे देखते हैं हम, बालाकोट का युद्ध कब हुआ? दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, अंडरलाइन कर लो इस क्वेश्चन को, आ सकता है। 1831 में हुआ था बालाकोट का युद्ध। आगे देखते हैं हम, रॉबर्ट क्लाइव गवर्नर थे दोस्तों, वो थे ब्रिटेन के। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन याद कर लेना। आगे देखते हैं हम, मूलराज प्रथम के धर्म का अनुयायी था। दोस्तों वो थे शैव धर्म के अनुयायी, याद कर लेना। आगे देखते हैं हम, किसने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, बार बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। किसने की थी? स्वामी विवेकानंद ने, याद कर लेना। आगे देखते हैं हम, अकबर के गुरु का क्या नाम था? दोस्तों अकबर के गुरु का क्या नाम था? आ चुका है आपके सामने मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, वो था अब्दुल लतीफ़ ईरानी। अब्दुल लतीफ़ ईरानी अकबर के गुरु का नाम था, याद कर लेना। आगे देखते हैं हम, ज्योतिबा फूले की मृत्यु कब हुई थी? दोस्तों वो हुई थी 28 नवंबर 1890 में, ठीक है। ज्योतिबा फुले की मृत्यु कब हुई थी? 28 नवंबर 1890 में। आगे देखते हैं हम, मेगास्थनीज की पुस्तक का क्या नाम था? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, अंडरलाइन कर लो दोस्तों, ये क्वेश्चन वही है जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं बार बार, वो है इंडिका। दोस्तों मेगास्थनीज की पुस्तक का क्या नाम है? इंडिका। आगे देखते हैं हम, सूर साम्राज्य का संस्थापक कौन था? वो था शेरशाह सूरी, याद कर लो। सूर साम्राज्य का संस्थापक कौन था? शेरशाह सूरी। और ग्रांड टेक का रोड का निर्माण किसने कराया था? शेरशाह सूरी ने। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है, याद कर लेना। आगे देखते हैं, आगरा की स्थापना करने वाला शासक कौन था? दोस्तों किसने आगरा की स्थापना की थी? वो था सिकंदर लोदी, याद कर लेना। आगरा की स्थापना करने वाला शासक था सिकंदर लोदी। आगे, भारत के प्रथम वायसराय कौन थे? दोस्तों वो थे लॉर्ड कैनिंग। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है आपके एग्जाम में, याद कर लेना, नोट कर लो इस क्वेश्चन को। भारत के प्रथम वायसराय कौन थे? लॉर्ड कैनिंग। ठीक है, आगे देखते हैं हम। बंगाल का बंटवारा किसने किया था? दोस्तों बंगाल का बंटवारा किसने किया था? लॉर्ड कर्जन ने। बंगाल का बंटवारा किसने किया था? लॉर्ड कर्जन ने। आ सकता है इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में मिलने वाले हैं, गारंटी है दोस्तों। इस वीडियो से क्वेश्चन आपके एग्जाम में फंसेंगे तो आपको ये क्वेश्चन पढ़ के जाने हैं अपने एग्जाम से पहले पहले। ठीक है, आगे देखते हैं हम। चाणक्य के बचपन का नाम क्या था? दोस्तों चाणक्य के बचपन का नाम था विष्णुगुप्त। आगे देखते हैं, याद कर लेना इस क्वेश्चन को। होम रूल लीग की स्थापना किसने की थी? दोस्तों वो की थी एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक, दोनों ने की थी। तो आप कंफ्यूज मत हो जाना, इसमें एक ऑप्शन है तो हमने बता दिया है आपको दोनों ही। होम रूल लीग की स्थापना किसने की थी? एनी बेसेंट ने और बाल गंगाधर तिलक ने। आगे देखते हैं हम। खानवा का युद्ध किसके मध्य हुआ था? दोस्तों खानवा का युद्ध जो हुआ था बाबर और राणा सांगा के बीच हुआ था, दोनों के बीच। ठीक है, याद कर लेना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार आया आपके एग्जाम में। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। साइमन कमीशन का दूसरा नाम क्या था? दोस्तों साइमन कमीशन जो आया था उसका सेकंड नेम क्या था? White man commission. याद कर लो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही सुंदर क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में। अगला क्वेश्चन, प्राचीनतम वेद कौन सा है? दोस्तों वो है ऋग्वेद। सभी को पता, बेहद ही इजी क्वेश्चन है ये क्वेश्चन तो ऑलमोस्ट सभी को पता होगा। आगे देखते हैं हम। किस मुस्लिम शासक ने बिहार को जीता था? दोस्तों वो था खिलजी, जिसने बिहार को जीता था, याद कर लेना। आगे देखते हैं हम। दिल्ली में किसका मकबरा स्थित है? दोस्तों वो है हुमायूं का। दिल्ली में किसका मकबरा स्थित है? हुमायूं का। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया था? बेहद ही आसान क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है, सभी को पता होना चाहिए। शाहजहां ने बनवाया था दिल्ली का लाल किला। आगे देखते हैं हम। दिल्ली में किसने मस्जिद का निर्माण करवाया था? दोस्तों वो करवाया था शाहजहां ने। और कौन सी मस्जिद है? जामा मस्जिद। जामा मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? शाहजहां ने। आगे देखते हैं हम। वास्को डी गामा भारत में कब और कहाँ पर आया था? वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। वास्को डी गामा पहली बात तो पुर्तगाली था, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। दूसरी बात काली तट पर आया था भारत पर। दोस्तों सर्वप्रथम कहाँ पर आया था? काली तट पर। और किस सन में आया था? चौदह सौ अट्ठानवे में। ठीक है, ये सन को याद कर लेना, आपके एग्जाम में आ सकता है ये क्वेश्चन। तो वास्को डी गामा सर्वप्रथम काली तट पर आया था चौदह सौ अट्ठानवे में। आगे देखते हैं हम।
सुप्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर स्थित है? वह है मदुरै में। याद कर लो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है साथियों आपके एग्जाम में। सुप्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर स्थित है? मदुरै में। आगे देखते हैं हम, जैनुल आबिदीन को किस नाम से जाना जाता है? जैनुल आबिदीन को किस नाम से जाना जाता है? कश्मीर के अकबर के नाम से। ठीक है, कश्मीर का अकबर के नाम से जाना जाता है जैनुल आबिदीन को। आगे देखते हैं हम, पूर्वी भारत में ब्रिटिश गवर्नर द्वारा अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ खोली गई थी? वो खोली गई थी उड़ीसा में। याद कर लो, आ सकता है भैया आपके एग्जाम में। पूर्वी भारत में ब्रिटिश गवर्नमेंट द्वारा अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ खोली गई थी? उड़ीसा में। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, भारत में पहली जनगणना किसके द्वारा कराई गई थी? दोस्तों वो कराई गई थी लॉर्ड मायो द्वारा। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, बार बार एग्जाम में आने वाला क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को अंडरलाइन कर लेना। भारत में पहली जनगणना किसके द्वारा कराई गई थी? लॉर्ड मायो द्वारा। आगे देखते हैं हम, दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर दो, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, एंड चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। नेवी एक्ट कब पास हुआ दोस्तों? वो हुआ था 1927 में। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो नेवी एक्ट कब पास हुआ था? इंडियन नेवी एक्ट 1927 में। ठीक है, आगे देखते हैं हम, पाला वंश का प्रथम शासक था। दोस्तों पाला वंश का प्रथम शासक था गोपाला। ठीक है, पहला शासक कौन था? प्रथम शासक हम कह सकते हैं गोपाला। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, चांद बीबी कहाँ की शासक थी? दोस्तों चांद बीबी कहाँ की शासक थी? अहमदनगर की। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, बताने की जरूरत नहीं है, बार बार आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है तो याद कर लेना ध्यान से। आगे, बाबा नामा किस भाषा में लिखी गई है? दोस्तों वो लिखी गई है तुर्की भाषा में। अति सुंदर क्वेश्चन, और इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम मिलने वाले हैं तो याद जरूर करके जाना ध्यान से। ऐसे क्वेश्चन आएंगे आपके एग्जाम में, बात मत करना कि सर आपने बताया नहीं। तो बाबा नामा किस भाषा में लिखी गई है? तुर्की भाषा में। यदि ये क्वेश्चन आ जाता है तो कर दोगे, नीचे कमेंट करके बता के जरूर जाना इसका उत्तर किन किन को पता था। आगे देखते हैं, भीमराव अंबेडकर किस अखबार से जुड़े थे? दोस्तों वो जुड़े थे मूकनायक अखबार से। ठीक है, भीमराव अंबेडकर किस अखबार से जुड़े थे? मूकनायक अखबार से। आगे देखते हैं हम, ब्रिटिश भारत का इतिहास के लेखक हैं दोस्तों कौन है? हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया के लेखक कौन है? जेम्स मिल। याद कर लो दोस्तों, आ सकता है आपके एग्जाम में। तो साथियों आज हमने आपको जीके के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन करा दिए हैं हिस्ट्री के। ये क्वेश्चन वही हैं कि जो आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, तो आप इन क्वेश्चन को अच्छी तरह से पढ़ के जाना अपने एग्जाम से पहले पहले। ठीक है, बाकी इस वीडियो को शेयर कर देना, जिन बच्चों का एग्जाम है उन तक इस वीडियो को पहुंचा देना। अब जो भी आपका सवाल हो तो नीचे कमेंट कर देना। और हाँ दोस्तों, हम आपको टेलीग्राम पर जीके क्विज करा रहे हैं, यदि आपने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं करा रखा है तो ज्वाइन कर लेना।
आप टेलीग्राम पर जाना, सर्च करना Gee Study, आपके सामने अकाउंट आ जाएगा। वहाँ पर आपको पल पल की जानकारी मिलती रहती है आपके एग्जाम संबंधित, और वहाँ पर हम जीके क्विज कराते हैं, तो आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। यदि आप चैनल पर नहीं हो, पहली बार आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में इंपॉर्टेंट जीके क्वेश्चन के साथ। अब तक आप तैयारी करते रहो, अपना ख्याल रखो। जय हिंद, जय भारत।